Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं फिर उपस्थित हूं आपके लिए यस हिंदी पाठ्य पुस्तक स्पर्श कक्षा दसवीं के पाठ दो मीराबाई के पदों के साथ। Previous Video में आपने देखा हमने पाठ एक क्या था, कबीरदास जी द्वारा रचित साखी, सब कुछ समझा सुना, उसके बहुविकल्पीय प्रश्नों के भी आनंद लिए आपने। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं मीराबाई जी द्वारा रचित पद। मीराबाई का नाम बहुचर्चित है, आपने पहले भी प्रीवियस क्लासेस में भी अवश्य मीरा के पदों को पढ़ा होगा। मीराबाई जी श्री कृष्ण की अनन्य भक्त मानी जाती हैं और भक्त के साथ साथ जैसे भक्त और भगवान का जो रिश्ता होता है, जो नाता होता है, उसकी एक अनूठी पहचान होती है। वहीं पर मीराबाई ने ना केवल अपने श्री कृष्ण को प्रभु ही माना, बल्कि उनको वे पति रूप में पाना चाहती थी। अच्छा खासा उनका जीवन था, अच्छे मतलब बड़े रईस या कहें सुखी संपन्न परिवार में उनका जन्म हुआ था। लगभग चौदह सौ अट्ठानवे में उनका जन्म माना जाता है। यहाँ पर बात करते हैं कि उनके पिताजी ने जब उनका विवाह रचा दिया, लगभग नौ वर्ष की आयु में उनका विवाह हो गया था महाराणा सांगा के पुत्र के साथ। लेकिन उसके बाद भी मीराबाई ने कृष्ण की भक्ति नहीं छोड़ी और हमेशा वो कृष्ण की भक्ति में इस कदर लीन रहती थी कि वे अपनी सुध बुध भी खो देती थी। आपने वो सुना होगा ना, पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, लोग कहे मीरा हो गई बबरी, कोई कहे कुलनाशी रे, पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे। मतलब इस कदर से लीन थी कि वे अपनी सुध बुध तक खो बैठती थी। उन्हें हर तरफ हर जगह श्री कृष्ण ही श्री कृष्ण दिखाई देते थे। और यहाँ पर उनके जो दो पद हम पढ़ेंगे, पदों को पढ़ने से पहले हम मीराबाई जी के जीवन परिचय की ओर चलेंगे कि थोड़ा सा उनके जीवन से हम रूबरू होंगे, उनसे जानेंगे कि क्या, कहाँ पर क्या हुआ, किस तरह की रचनाएं रही हैं और लोक कथाओं में उनको किस तरह से माना जाता है, क्यों वे इतनी प्रसिद्ध हुई। आधुनिक मीरा महादेवी वर्मा जी को कहा जाता है, लेकिन जो वास्तविक मीरा है वो तो कृष्ण की मीरा है। ठीक है, मीरा लोक कथाओं के अनुसार अपने जीवन में आए कठिन दुखों से मुक्ति पाने के लिए मीरा घर परिवार छोड़कर वृंदावन में जा बसी थी। घर परिवार सब छोड़ दिया था, राजपाट के सुखों को भी त्याग दिया था और अपने आप को श्री कृष्ण के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित कर दिया था और कृष्ण प्रेम में लीन हो गई थी। इनकी रचनाओं में इनके आराध्य श्री कृष्ण कहीं निर्गुण निराकार ब्रह्मा अर्थात जिसका कोई रूप आकार ना हो, ऐसे प्रभु कहीं सगुण साकार गोपी वल्लभ श्री कृष्ण और कहीं निर्मोही परदेसी जोगी अर्थात जिसे किसी की परवाह नहीं है, ऐसे संत के रूप में दिखाई देते हैं। कुछ समझ में आया कि मीराबाई ने कभी भी श्री कृष्ण के सुंदर रूप को नहीं चाहा, कभी तो उनका कृष्ण उनको छलिया के रूप में दिखा, कहीं बिल्कुल साधु संत बैरागी के रूप में दिखा, कहीं उन्होंने गोपी वल्लभ श्री कृष्ण का कोई रूप ही नहीं माना। क्योंकि यदि बात करें चौदह सौ ईस्वी की, ठीक है, तो उस समय इस तरह के चित्रकार या इस तरह के चित्र की रचना नहीं की जाती थी कि श्री कृष्ण का यही है। आजकल हम जैसे ही माने या किसी भी कृष्ण का या राम का नाम लेते हैं या शिव का नाम लें तो हमारे मस्तिष्क में एक छवि उभर कर आती है कि श्री राम मतलब धनुर्धारी मर्यादा पुरुषोत्तम। श्री कृष्ण का नाम लेंगे तो मुरलीधर कन्हैया याद आ जाएंगे, वहीं शिव का नाम लेंगे तो गले में सर्प और भुजंग की माला याद आ जाती है। तो ये सब चित्रों के या रचनात्मकता या कलात्मकता आने के बाद हुआ। परंतु मीराबाई की यदि हम बात करें तो उस समय इस तरह का कोई रूप नहीं था। वे अपने श्री कृष्ण को निर्गुण रूप में भी मानती थी, जिसका कोई आकार नहीं है, रूप सौंदर्य पर मोहित नहीं थी, वो सिर्फ और सिर्फ उनकी भक्ति करना चाहती थी और अपने आराध्य श्री कृष्ण में पूर्ण रूप से तन मन से समर्पित होकर अपना जीवन उन पर ही न्यौछावर करना चाहती थी। इतनी भक्ति कि उनकी भक्ति अमिट थी, अनूठी थी कि लोग देखकर हैरान रहते थे। जब उनका विवाह हुआ महाराणा सांगा के पुत्र के साथ, तो लोगों ने बहुत अच्छे से राजपाट में, राजा के पुत्र थे, सारे सुख थे, सारे आराम थे, परंतु फिर भी उन सुखों को त्याग कर वो घर से भाग गई थी। किस लिए? श्री कृष्ण को पाने के लिए। उनको ये था कि मैं सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण ही मेरे मन में बसे हुए हैं, उनके अतिरिक्त किसी और के बारे में मैं कल्पना भी नहीं कर सकती। साधु संतों के साथ बैठती, उन्हीं के साथ ज्ञान प्राप्त करती, तो लोग कहते ये पागल हो गई है, बावरी हो गई है, इसको कुछ नहीं पता, लोक लाज मर्यादा सब कुछ त्याग कर चली गई। तरह तरह के उनके माता पिता को भी उनके कारण वचन सहने पड़े, है ना। तरह तरह के उनके ससुराल में भी उनसे कई लांछन लगाए गए कि कोई कहता ये कुल के नाश करने वाली है, कुल पर कलंक है, तरह तरह की यातनाएं सही उन्होंने, परंतु उन्हों, उनको इस बात की कोई परवाह नहीं थी। वो इस बात से बिल्कुल अनजान थी, अनभिज्ञ थी, क्योंकि वे तो सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण को ही चाहती थी, उनसे ही प्रेम करती थी, सच्चा प्रेम। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा है श्री कृष्ण को कहीं निर्मोही, कहीं परदेसी, कहीं जोगी, हर एक रूप में वो कृष्ण के निकट रहना चाहती थी। ऐसा नहीं है कि रूप सौंदर्य से मुग्ध होकर वो श्री कृष्ण को चाहती थी। जिस भी रूप में श्री कृष्ण होंगे वो सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण को ही अपना बनाना चाहती थी। प्रस्तुत पाठ में संकलित दोनों पद मीरा के इन्हीं आराध्य अर्थात श्री कृष्ण को समर्पित हैं। दो पद दिए गए हैं, ये जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें दो पद हैं। ये दोनों पद में आप देखेंगे कि किस तरह से मीराबाई श्री कृष्ण के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित है।
Meera अपने प्रभु की झूठी प्रशंसा भी करती हैं, प्यार भी करती हैं और अवसर आने पर डांटने से भी नहीं डरती। कहते हैं ना बेटा, जिनसे हम प्यार करते हैं, सच्चा प्रेम करते हैं, उनको हम डांट भी सकते हैं, उनसे हम चिड़चिड़ाहट भी हो सकती है, कुछ भी कह सकते हैं, क्योंकि उनके और हमारे बीच ऐसा नहीं है कि जहां पर डांट फटकार ना हो, मतलब कुछ तो फॉर्मेलिटीज आ जाती हैं, क्योंकि नहीं डांटना है, नहीं चिल्लाना, मतलब हमारा रिश्ता भी दूर का है। लेकिन जब रिश्ता बहुत पास का होता है, आत्मा का होता है, तो वहां कुछ भी छुपा हुआ नहीं रहता है, डांट डपट सब कुछ। देखिए यहाँ पर लिखा है ना कि श्री कृष्ण, Meera अपने प्रभु की झूठी प्रशंसा भी करती है, प्यार भी करती हैं, अवसर आने पर डांटने से भी नहीं डरती हैं। श्री कृष्ण की शक्तियों व सामर्थ्य का गुणगान भी करती हैं और उनके उनको उनके कर्तव्य भी याद दिलाती हैं कि तुम भगवान हो ना, तुम्हारे क्या कर्तव्य हैं, तुम्हें याद होना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण को मीराबाई उनके कर्तव्यों का भान कराती हैं। ये एक सच्चे भक्त की कसौटी है कि किस तरह से जब हमारी भक्ति सबसे ऊपर चली जाती है या प्रेम सबसे ऊपर सर्वोपरि हो जाता है, तो उस समय कोई हम ये नहीं देखते, या मीराबाई संपूर्ण सांसारिक बंधनों से अपने आप को मुक्त पाती थी और सिर्फ श्री कृष्ण का ही ध्यान करती थी। इनके जन्म की यदि बात कहूं तो चौदह सौ अट्ठानवे के आसपास इनका जन्म माना जाता है और इनका भी ज्ञान इस तरह का था कि ये साधु संतों के पास बैठ बैठकर अपने आप को आ, मतलब उनसे ज्ञान भी अर्जन करती थी और अपनी बातों को भी उनसे कहती थी। ठीक है, यहाँ पर हम जो दो पद पढ़ने वाले हैं बेटा, उसमें श्री कृष्ण मतलब जो मीराबाई हैं, पहले पद में कहती हैं कि श्री कृष्ण तुमने जिस तरह से द्रौपदी का चीर बढ़ाया था, उसकी लाज रखी थी, तुम्हें उस तरह से मेरी भी लाज रखना है। ये जमाना, ये दुनिया, ये संसार किस तरह से मुझे लांछन कर रहा है, मुझ पर आ, कैसे कैसे अपराधों का या दोष आरोपण कर रहा है, आओ मेरी रक्षा करो मोहन। इस तरह से प्रथम पद में उन्होंने द्रौपदी का उदाहरण दिया है। तो दूसरे पद में उन्होंने ये कहा है कि मैं सिर्फ और सिर्फ आपकी दासी बनना चाहती हूं, मैं तरह तरह के बाग बगीचे लगाना चाहती हूं। क्यों? क्योंकि श्री कृष्ण कहाँ रहते हैं? वन में, बाग में, जहां पर एकदम स्वच्छ सुंदर और सुकून भरा माहौल हो, वहां श्री कृष्ण रमते हैं, बसते हैं। तो वो कहती हैं कि ठीक है, जहां आप रहते हो ना, तो मैं भी हर जगह बाग बगीचे लगाना चाहती हूं ताकि तुम यहां पर आ जाओ, और मैं बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची अट्टालिकाओं का निर्माण भी कराना चाहती हूँ। अट्टालिका समझते हैं? बिल्डिंग्स जिनको हम कहते हैं, कि ताकि मैं कोई भी अवसर आपको देखने के लिए चूक ना पाऊं। यदि आप कहीं हो तो मैं ऊपर चढ़कर आपको निहार तो सकूं, आपके दर्शन तो पा सकूं। तो हर समय मीराबाई श्री कृष्ण की भक्ति में ही लीन रहती थी। इत, इतनी भक्ति कि आज यदि उनकी भक्ति चरम सीमा पर नहीं हुई होती उस समय, तो शायद आज हम उनको नहीं पढ़ रहे होते। हर किसी की रचनाएं तो नहीं पढ़ी जाती ना, हर किसी की रचनाओं को तो यूं ही पाठ्यक्रम में शामिल नहीं किया जाता।
कुछ खास, कुछ विशेष, कुछ तो प्रमुख या ऐसी बातें रहती हैं जिनके पाठों को या जिनके ना होने पर भी हम उनको याद करते हैं। ऐसी ही देवी, ऐसी ही साक्षात, ऐसी ही महिला, ऐसी स्त्री जो सद्गुणों से भरी थी, एकमात्र श्री कृष्ण को चाहती थी, उनकी रचना आज हम पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है बेटा, आइए हम देखते हैं कि इन पदों में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। इन पदों में मीराबाई जी श्री कृष्ण का भक्तों के प्रति प्रेम और अपना श्री कृष्ण के प्रति भक्ति भाव का वर्णन करती हैं कि किस तरह से भक्त श्री कृष्ण में लीन हो जाते हैं। और यहाँ पर वो स्वयं को भी बताती हैं कि मैं तो सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण को चाहती हूँ, मैं श्री कृष्ण को अपना आराध्य मानती हूँ और उनकी ही भक्ति में लीन होकर अपना संपूर्ण जीवन बिताना चाहती हूँ। उनके अतिरिक्त, प्रभु श्री कृष्ण के अतिरिक्त मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण की अर्चना में डूबी रहना चाहती हूँ। आपने जहां कहीं भी मीराबाई की फोटो देखी होगी, पिक्चर देखी होगी, आप देख पा रहे होंगे कि किस तरह से साध्वी वेश धारण किए, अपने हाथ में वीणा लिए श्री श्री कृष्ण श्री कृष्ण का ही जाप करती रहती थी। ठीक है, पहले पद में Meera श्री कृष्ण से कहती हैं कि जिस प्रकार आपने द्रौपदी, प्रहलाद और ऐरावत, द्रौपदी का, प्रहलाद का और ऐरावत का दुख दूर किया था, उसी तरह से मेरे सारे दुखों का नाश कर दो मोहन, मेरे भी दुखों का नाश कर दो और मुझे अपनी भक्ति प्रदान करो, अपनी कृपा प्रदान करो। ठीक है, और दूसरे पद में क्या है? दूसरे पद में Meera श्री कृष्ण के दर्शन का एक भी मौका हाथ से नहीं जाने देना चाहती। वह श्री कृष्ण की दासी बनने को भी तैयार है। मैं सब कुछ बन जाऊंगी, मैं दासी भी बन जाऊंगी, लेकिन आप तो मुझे अपना बना लो मोहन, मुझे अपने चरणों में स्थान दे दो। और क्या कहती हैं? वह श्री कृष्ण की दासी बनने को तैयार है, बाग बगीचे लगाने को भी तैयार है, गली गली श्री कृष्ण की लीलाओं का बखान भी करना चाहती हैं। वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी, ऐसी लागी लगन Meera हो गई मगन। बताया था ना, महलों में पली बन के जोगन चली, वो तो गली गली प्रभु गुण गाने लगी। मतलब उनके मन में श्री कृष्ण के प्रति ऐसी लगन लगी थी कि वो अपने आप को भी भूल गई थी, वो सब कुछ भूल गई थी और सिर्फ श्री कृष्ण के प्रति ही अपने आप को पूर्ण रूप से समर्पित कर चुकी थी। गली गली में श्री कृष्ण की लीलाओं का बखान भी करना चाहती थी, ऊंचे ऊंचे महल भी बनाना चाहती थी ताकि दर्शन का एक भी मौका चूक ना जाए उनसे कि यदि श्री कृष्ण यदि कहीं आ गए, यहाँ दर्शन दे दिए और मैं नहीं देख पाई तो, इसलिए हर एक अवसर को वो अपने हाथों में लेते हुए श्री कृष्ण से हर समय यही प्रार्थना करती थी कि हे प्रभु मुझे दर्शन दो, हे प्रभु मुझे अपनी भक्ति का मौका दो, मैं सिर्फ और सिर्फ आप में लीन होना चाहती हूँ। ठीक है, आया समझ में बेटा?
देखिए, पहले पद्यांश पर हम चलते हैं कि इस पद्यांश के माध्यम से मीराबाई क्या कहना चाहती हैं। लिखा है, हरि आप हरो जन री भीर। प्रभु हरि किसके लिए कहा है यहाँ पर? श्री कृष्ण के लिए हरि कहा है। और हरि आप हरो जनरी भीर, अर्थात हे प्रभु, हे कृष्ण, हे परम पिता, हे मोहन, हे मनमोहन, आप जन जन की पीड़ाओं को हर लो, आप सबके दुखों को हर लो। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ, मतलब मीरा बाई कह रही है कि सिर्फ आप मेरे दुखों का निवारण करो या सिर्फ मेरी ही भक्ति को आप सुनो, हर एक की समस्याओं का समाधान करो, हर एक भक्त पर अपनी कृपा दृष्टि अपनाओ या अपनी कृपा दृष्टि बरसाओ। परंतु हे प्रभु, किस तरह से? जैसे द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर। महाभारत का सीन याद है आपको कि जब दुर्योधन के भाई दुशासन द्वारा द्रौपदी चीर हरण किया गया था, किस तरह से श्री कृष्ण ने आकर उनकी लाज रखी थी और उनके वस्त्र को बढ़ा दिया था। दुशासन खींच खींच कर थक गया था, बेहोश हो गया था, परंतु द्रौपदी की साड़ी या जो वस्त्र वो कम नहीं हुआ था। तो उनको याद करते हुए मीराबाई कहना चाहती है कि जैसे तुमने द्रौपदी की लाज रखी, जैसे उसकी मर्यादा का ध्यान रखा, हे प्रभु मेरी भी लाज रखो, मेरी भी मर्यादा का ध्यान रखो। सब लोग किस तरह से मुझे उलाहने दे रहे हैं, सारी दुनिया मुझ पर किस तरह से लांछन लगा रही है, उन लांछनों को दूर करो प्रभु, मेरी लाज रखो। ठीक है। भगत कारण रूप नरहरि धार्यो आप शरीर। भगत, भक्त प्रहलाद याद है, हिरण्यकश्यप याद है। हिरण्यकश्यप के पुत्र का नाम था प्रहलाद। और आपको होलिका की स्टोरी पता होगी, इन शॉर्ट में बता देती हूँ होलिका दहन या होलिका क्यों मनाई जाती है। तो बेटा एक राक्षस राज था हिरण्यकश्यप, ठीक है, वो अपने आप को सर्वशक्ति मान, मानता था, बिल्कुल था, लेकिन वो क्या मानता था कि मैं ही भगवान हूं, सब लोग मेरी पूजा करें, और हर जगह अपने आतंक से ऋषि मुनियों को यज्ञ हवन कुछ भी नहीं करने देता था, और जो परमात्मा विष्णु या श्री हरि का जाप करते थे उनको मार देता था। अब उसके घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, उसका नाम रखा गया है प्रहलाद। अब वो जो प्रहलाद था, उनका पुत्र, राजा हिरण्यकश्यप का पुत्र, वो श्री हरि विष्णु का जाप करते रहता था, ओम विष्णवे नमः। जब हिरण्यकश्यप ने देखा कि मेरा पुत्र होकर मेरी पूजा नहीं कर रहा है, जबकि मैं सारे संसार में स्वयं को भगवान या पूजना चाहता हूं, अब मेरे घर में ही ऐसा क्यों हो रहा है? तो उसने अपने पुत्र को कई बार वार्निंग दी, कई बार चेतावनी दी कि तू उस श्री हरि विष्णु का नाम त्याग दे और मेरी पूजा कर। परंतु मानना पड़ेगा उस छोटे से बालक प्रहलाद को, उसने अपने पिता की एक भी बात नहीं सुनी और वो फिर भी श्री कृष्ण मतलब श्री विष्णु श्री हरि के जाप में ही अपने आप को रमाता रहा। अब क्या हुआ, एक बार जो हिरण्यकश्यप था उसने ऊंचे पर्वत से धक्का देकर भी गिराया, तब भी प्रहलाद बच गए, ठीक है। फिर अग्नि में जब बैठाने की बारी आई तो क्या कहा, होलिका उसकी बहन थी, हिरण्यकश्यप की बहन का नाम था होलिका, ऐसा माना जाता है। अब देखिए अनेक तरह की कथाएं, अनेक तरह की किंवदंतियां, भांति भांति तरह से इन कथाओं को कहा जाता है, सुना जाता है। तो एक जो मैंने पढ़ी या सुनी है वो मैं आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ। जो होलिका बहन थी हिरण्यकश्यप की, उसको वरदान में एक ऐसी चादर मिली थी जो जलती नहीं थी, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि उसने कहा कि तुम इस अग्नि जलती हुई चिता जैसी अग्नि में बैठ जाना और प्रहलाद को गोद में ले लेना, तुम अपनी चादर को ओढ़ लेना, तो तुम तो बच जाओगी क्योंकि तुम अग्नि से जलोगी नहीं, और ये जो पुत्र है मेरा जलकर भस्म हो जाएगा। बहन को माननी थी क्योंकि भाई तो शक्तिमान था, ठीक है, जैसे तैसे बैठी वो, लेकिन हवा के वेग से, प्रभु के प्रताप से उसकी चादर उड़ गई और होलिका तो जलकर भस्म हो गई, प्रहलाद जीवित बचे रहे। अब क्या हुआ, तब से होलिका दहन होने लगी और हिरण्यकश्यप का पापों का घड़ा इतना भर चु, भर चुका था कि श्री हरि विष्णु को खंबे में से अवतार लेकर वहां आना पड़ा था। क्यों आना पड़ा था, उसके पीछे भी एक कथा है कि हिरण्यकश्यप ने अपनी तपस्या के बलबूते पर ब्रह्मा जी से ऐसा वरदान प्राप्त कर लिया था कि उसे कोई भी ना मार सके, अर्थात ना तो उसको नर मार सके, नर मीन्स मनुष्य, ना पशु मार सके, ना वो दिन में मरे, ना वो रात में मरे, ना घर के अंदर मरेगा, ना घर के बाहर मरेगा, ना किसी तीर से, ना किसी तलवार से, ना किसी हथियार से, ना किसी औजार से। इस तरह का वरदान उसने मांगा और ब्रह्मा जी तथास्तु कहकर अंतर्ध्यान हो गए। अब इसी कारण वो चारों तरफ हाहाकार मचा रहा था अपने दुष्कृत्यों से। तब क्या किया, भगवान विष्णु ने खंबे में से प्रकट हुए और नर सिंह, नर भी थे और सिंह भी थे, सिंह मीन्स शेर, ठीक है, नाखून लंबे लंबे, तो नर और सिंह, ना तो वो नर थे ना ही पशु थे, और ना घर के बाहर थे ना घर के अंदर थे, अर्थात जो दरवाजे की दहलीज रहती है ना बेटा, उस पर बैठकर और हिरण्यकश्यप का वध किया था, ना तीर से ना तलवार से, अपनी जंघाओं पर उसको रखा और उसने लंबे लंबे नाखूनों से उसकी वध कर दिया, ठीक है। तो यहां पर वही बताना चाहती है कि जैसे तुमने द्रौपदी की लाज रखी, जैसे तुमने भक्त प्रहलाद के लिए नर हरि का रूप धरा, धरियो आप शरीर, ठीक है, बूढ़ा तो गजराज राखियो काटी कुंजर पीर, गजराज अर्थात ऐरावत की भी तुमने लाज राखी, किस तरह से मगरमच्छ से तुमने हाथी को बचाया था, तुमने हर एक प्राणी को, हर एक भक्त के लाज रखी, उसके दुखों का निवारण किया, तो मुझ पर अपनी कृपा क्यों नहीं करते प्रभु, मुझ पर भी अपनी कृपा करो, मुझे अपने चरणों में स्थान दो।
दासी Meera लाल गिरधर हरो मारी पीर। यहाँ पर राजस्थानी भाषा का आपको बिल्कुल देखने को मिलेगा। मेवाड़ की महारा मतलब रानी थी, वही उनका था जन्म, ठीक है। दासी Meera लाल गिरधर हरो मारी पीर, मैं आपकी दासी हूँ, हे प्रभु मेरी पीर मतलब मेरे दुख को भी हरो, हरो मतलब मेरे दुखों का भी निवारण करो। समझ आया? मैं आपसे पूछूंगी, आया सब कुछ? हरि आप हरो जनरी भीर, सबकी पीर को, सबके दुखों को हर लो, सबके दुखों को कम कर लो। द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर, जिस तरह से द्रौपदी की लाज आपने रखी, उसके चीर को बढ़ाया और उसकी मान मर्यादा को सहेजे रखा। जिस तरह से भगत भक्त प्रहलाद को भी तुमने अपनी कृपा पात्र बनाया, किस तरह से नरसिंह का रूप लेकर तुमने हिरण्यकश्यप का वध किया, किस तरह से बूढ़ तो गजराज राख्यो, गजराज हाथी ऐरावत को तुमने किस तरह से मगरमच्छ के चंगुल से बचाया। तो हे प्रभु इस दासी पर भी अपनी कृपा करो और इस दासी पर भी अपनी कृपा करते हुए मेरे दुखों का निवारण करो, मुझ पर भी अपनी कृपा करो। क्लियर? पद्यांश पहला कंप्लीट हुआ, समझ में आया बेटा? क्योंकि प्रश्न उत्तर जब आएंगे तो प्रश्नों के उत्तर आपको बताने होंगे, ठीक है। दूसरे पर चलते हैं। ओके, आ, एक बार पढ़ और लेते हैं कि इस पद में कवयित्री, और हाँ हाँ एक शब्द आया है कवयित्री। कवयित्री लिखने में बहुत मिस्टेक करते हैं। कैसे लिख देते हैं? कवियित्री, कोई ऐसे लिख देता है, कोई लिख देता है कवयित्री, कुछ भी लिख देते हैं, ये छोड़ देते हैं कवयित्री, ठीक है। कव रहेगा, या में छोटी की मात्रा, त्रा में बड़ी की मात्रा, गलती मत कीजिएगा, ये बहुत कम लोग सही लिख पाते हैं, बता देती हूं मैं, है ना। कवयित्री, कवयित्री, ठीक है। इस तरह से आप सीख लीजिए। तो इस पद में कवयित्री Meera भगवान श्री कृष्ण के भक्त प्रेम का वर्णन करते हुए कहती हैं कि आप अपने भक्तों के सभी प्रकार के दुखों को हरने वाले हैं, अर्थात दुखों का नाश करने वाले हैं। Meera उदाहरण देते हुए क्या कहती हैं कि जिस तरह आपने द्रौपदी की इज्जत को बचाया, उसकी लाज को रखा और साड़ी के कपड़े को बढ़ाते चले गए, जिस प्रकार आपने अपने भक्त प्रहलाद को बचाने के लिए नरसिंह का रूप धारण किया, और जिस तरह आपने हाथियों के राजा भगवान इंद्र के वाहन ऐरावत हाथी को मगरमच्छ के चंगुल से बचाया था, हे श्री कृष्ण उसी तरह अपनी इस दासी अर्थात भक्त के भी सारे दुखों को हर लो, अर्थात सभी दुखों का नाश कर दो प्रभु। आया समझ में पहला पद बेटा? चलो दूसरे पर चलते हैं।
हम्म देखिए यहाँ पर आप फिर देख सकते हैं कि मीराबाई अपने हर एक सांस में, हर एक मतलब जो भी उनकी कहते हैं ना सांस सांस में बसे हुए थे मोहन, हर समय वो प्रभु भक्ति में ही लीन रहती थी। उनको बस यही लगता था कि श्री कृष्ण मेरे हैं, और स्वार्थवश नहीं, वो ये नहीं कहती थी कि सिर्फ मेरे हैं, मतलब आप सबका समाधान करिए, आप सबकी समस्याओं को सुलझाइए, हर एक भक्त के दुखों का निवारण कीजिए, पर हे प्रभु मुझे भी मत भूलिए, मुझ पर अपनी कृपा दृष्टि रखिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं मीरा का वेश साध्वी की तरह अपने आप को वे रखती थी, एक भक्त, ठीक है। देखिए, श्याम माने चाकर राख्यो जी, क्या है मतलब बताया, समझ में आया? यस, राजस्थानी भाषा। श्याम माने चाकर राखो जी, अर्थात हे प्रभु, हे श्याम, मुझे अपना नौकर बना लो, मुझे अपनी दासी ही बना लो, ताकि मैं हर समय आपके निकट रह सकूं। गिरधारी लाला माने चाकर राखो जी, हे गिरधारी मोहन श्री कृष्ण के तो कई नाम है, गिरधर, मुरलीधर, बंसीधर, श्याम, नटखट, माखनचोर, नंदकिशोर, नंदलाला, कितने सारे नाम हैं। तो यहाँ पर श्री कृष्ण से बार बार वो प्रार्थना करते हुए यही कहती हैं कि बस गिरधारी लाला माने चाकर राखो जी, अपना नौकर बना लीजिए मुझे, अपनी दासी बना लीजिए, ताकि हर पल हर समय मैं आपकी भक्ति कर सकूं, आपके निकट रह सकूं, ठीक है। चाकर रहस्यूं बाग लगास्यूं नित उठ दर्शन पास्यूं, मैं आपकी नौकर या आपकी चाकर या आपकी दासी बनकर बाग बगीचे लगाना चाहती हूँ और हर समय आपके दर्शन अर्थात दर्शन करना चाहती हूँ, क्योंकि हमें पता है ना बेटा कि मोहन कहाँ रहते थे। जो जो भी हमने कभी आपने लिटिल कृष्णा देखा होगा, टीवी में कार्टून वार्टून आते थे, ठीक है, या फिर आपने इससे पहले श्री कृष्ण से संबंधित बहुत सारे काव्य या कविताएं पढ़ी होंगी, मीराबाई की भी पढ़ी होंगी। तो श्री कृष्ण कहाँ विचरण करते थे? वनों में, वन, बाग, उपवन। तो वो इसलिए कहना चाहती हैं कि चाकर रहसू बाग लगासियों नित उठ दर्शन पासियों, मैं बाग बगीचे लगा लूंगी क्योंकि आपका बाग बगीचे में विचरण होता है, आप बाग बगीचों में घूमते हैं, तो उसी आधार पर मुझे आपके दर्शन होंगे, ठीक है। बिंदरावन री कुंज गली में गोविंद लीला गासियों, वो अपना जन्म स्थान जहां था राजस्थान के निकट, तो वो वहां से अपने जन्म स्थान से त्याग कर वो आ गई थी कहाँ? वृंदावन में। और वृंदावन में आकर ही बस गई थी, क्योंकि वृंदावन आपने सुना होगा ना, मन वृंदावन हो गया। वृंदावन धाम ऐसा धाम है जहां हम भी यदि आज भी चले जाएं ना तो अपने आप को भूल जाते हैं और सब कुछ ऐसा लगता है कि बस यहीं रम जाओ। तो मीराबाई तो उनकी परम भक्त थी। तो यहाँ पर कहना चाहती हैं कि बिंद्रावन री कुंज गली में गोविंद लीला गासियों, आपकी जो वृंदावन जन्मभूमि है उसमें आकर मैं बस आपके नाम की जाप करना चाहती हूँ, आपका नाम लेते हुए विचरण करना चाहती हूँ। बस हर गली में आपके नाम की लीला या आपके दर्शन पाते हुए मैं अपने आप को भक्ति में पूर्ण रूप से समर्पित करना चाहती हूँ। चाकरी में दर्शन पास्यूं सुमरण पास्यूं खर्ची। चाकरी में मतलब मुझे, जब मैं आपकी दासी बनूंगी, आप मुझे अपनी दासी बनाएंगे तो हर समय मुझे आपके दर्शन होंगे। ये जो सुखद आनंद होगा, हे प्रभु मुझे अपनी दासी बना लीजिए ताकि हर समय आप मेरे मन में तो है ही, तो आपके मैं दर्शन भी पा सकूं। चाकरी में दर्शन पासी सुमरण पासी खर्ची, हर समय मैं आपके नाम का स्मरण करूं। सुमरण में स्मरण करना, ठीक है। भाव भगति जागीरी पासियो तीनों बातों सरसी। मैं भक्ति भाव से हर समय मतलब तीनों चारों पहर आपके नाम का जाप करना चाहती हूं। हे प्रभु मुझे अपने दासी बना लीजिए, अपना नौकर बना लीजिए, अपना चाकर बना लीजिए, अपने चरणों में मुझे स्थान दे दीजिए। आप देख सकते हैं ना बेटा कि बस पूर्ण रूप से Meera जी, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, सुना था ना, आ, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। पति के रूप में श्री कृष्ण को पाना चाहती थी, बचपन से उनकी यही लगन थी, बचपन से वो श्री कृष्ण के रूप में रम गई थी और सिर्फ और सिर्फ उनको ही अपना बनाना चाहती थी। वे चाहती थी कि मैं श्री कृष्ण की दासी बन जाऊं, जैसे भी रहूं बस उनके मैं निकट रहूं। उनकी यही कोशिश रहती थी, उनका यही प्रयास रहता था और उनकी भक्ति इतनी चरम सीमा पर पहुंच चुकी थी कि श्री कृष्ण और जो भी रचनाएं हुई हैं वो पवित्रता के साथ हम सब आज पढ़ रहे हैं और देख सकते हैं कि उनकी जो रचना है वो कितनी आत्मीयता के भाव से लबालब है, भरी हुई है, भक्ति भाव से भरी हुई है कि जहां पर इतना सा रत्ती मात्र भी कोई संदेह नजर नहीं आता। मीराबाई के पदों में आपने और भी देखा होगा कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, सुना है ना, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, आ, खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। मतलब ये जो भक्ति भाव है वो ऐसा धन है जो कोई ना तो कोई चोर ले जा सकता, ना ही खर्च हो जा हो सकता है। चलिए अब हम करते हैं इसकी व्याख्या, ठीक है। अब देखिए बेटा कि किस तरह से आ, ओहो अभी तो और है, ठीक है।
मोर मुकुट पीतांबर सोहे गल वैजंती माला। आपने वो आरती सुनी होगी ना, आरती कुंज बिहारी की, श्री गिरधर कृष्ण मुरारी की, गले में बैजंती माला, बजा रहे मुरली मधुर वाला। बस इतना ही रहने देती हूँ। मोर मुकुट पीतांबर सोहे गल वैजंती माला, फूलों की माला, मोर मुकुट आ, उनके आ, सोहता है, बहुत ही सुंदर लगता है। वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला। वृंदावन में धेनु, धेनु मीन्स गाय, वृंदावन के जो वन है उनमें गायों को चराने जाते हैं कौन? मोहन मुरली वाले। आप तो सबके साथ रहते हैं, सबके साथ अपना, अपने आप को अपना मतलब भक्ति भाव देते हैं, अपनी कृपा बरसाते हैं। मोहन, मुझ पर भी तो अपनी कृपा बरसाइए। ऊंचा ऊंचल महल बनावा, बिच बिच राखूं बारी, सावर यारा दर्शन पासियूं पहर कुसुम्बी साड़ी। अब ये कहना चाहती हैं मीराबाई कि बस मैं भी आपके दर्शन में या आप में ही रम जाना चाहती हूँ, खो जाना चाहती हूँ और अपने आप को आपकी भक्ति में ही लीन हो करना चाहती हूँ। ठीक है। आधी रात प्रभु दर्शन दीजियो जमुना जी रे तीरा, मीरा रा प्रभु गिरधर नागर हिवड़ो धरो अधीरा। हे प्रभु, हाँ ठीक है, यदि आपको लगता है कि दिन में दर्शन नहीं देंगे आप, हम्म आप तो आधी रात में जमुना के किनारे आप दर्शन दे दीजिएगा, मैं बहुत खुश हो जाऊंगी, मैं बहुत प्रसन्न हो जाऊंगी। हे मेरे प्रभु, हे मेरे गिरधर नागर, मुझे अपनी कृपा पात्र बना लीजिए, मुझे अपनी दासी बना लीजिए और मुझे अपनी भक्ति प्रदान कीजिए। मैं दिन रात सोते जागते सपने में हर समय हर सांस में सिर्फ और सिर्फ आपका ही स्मरण करना चाहती हूँ, आपकी ही भक्ति करना चाहती हूँ, आपकी ही वंदना में डूबी रहना चाहती हूँ, लीन रहना चाहती हूँ। समझ में आया कि मीराबाई हर समय सिर्फ और सिर्फ प्रभु श्री कृष्ण के भक्ति में ही खोना चाहती थी और वे हमेशा प्रार्थना करती थी कि मुझे अपने चरणों में स्थान दीजिए प्रभु और मुझे हमेशा के लिए आप अपने निकट रख लीजिए, चाकर ही बना लीजिए, दासी ही बना लीजिए, परंतु अपने आप के पास रखिए मुझे। ठीक है। अब देखिए, अब पढ़ेंगे हम व्याख्या, ध्यान से सुनिएगा। इस पद में कवयित्री मीरा श्री कृष्ण के प्रति अपनी भक्ति भावना को उजागर करते हुए क्या कहती हैं कि हे श्री कृष्ण, मुझे अपना नौकर बनाकर रखो। अर्थात मीरा किसी भी तरह से श्री कृष्ण के नजदीक रहना चाहती थी कि नौकर हमेशा मालिक के आसपास रहता है ना, तो मैं भी आपकी दासी बनकर आपके निकट ही रहना चाहती हूँ, फिर चाहे नौकर बनकर ही क्यों ना रहना पड़े। मीरा कहती है कि नौकर बनकर मैं बगीचा लगाऊंगी ताकि सुबह उठकर रोज आपके दर्शन पा सकूं।
Meera कहती हैं कि वृंदावन की सकरी सकरी गलियों में अपने स्वामी की लीलाओं का बखान करूंगी। वृंदावन की कुंज गलिन में, है ना। Meera का मानना है कि नौकर बनकर उन्हें तीन फायदे होंगे। क्या क्या फायदे होंगे? पहला, उन्हें हमेशा कृष्ण के दर्शन प्राप्त होंगे, ठीक है। दूसरा, उन्हें अपने प्रिय की याद नहीं सताएगी क्योंकि वो तो उनके निकट रहेंगी। और तीसरा, उनकी भाव भक्ति का साम्राज्य बढ़ता ही जाएगा। इसलिए हे प्रभु, मुझे अपना नौकर ही बना लीजिए। Meera श्री कृष्ण के रूप का बखान करते हुए कहती हैं, उनके रूप सौंदर्य का बखान करते हुए कहती हैं कि उन्होंने पीले वस्त्र धारण किए गए, किए हुए हैं, पीतांबर, ठीक है। सर पर मोर के पंखों का मुकुट विराजमान है जो सुशोभनीय है, ठीक है। और गले में वैजंती फूलों की माला को धारण किए हुए हैं। वृंदावन में गाय चराते हुए जब आप मोहन मुरली बजाते हैं तो सबका मन अपनी तरफ खींच लेते हैं, सबका मन मोह लेते हैं आप, मोहन मुरली वाला। Meera कहती है कि मैं बगीचों के बीच ही ऊंचे ऊंचे महल बनाऊंगी, मैं बगीचों के बीच में ही ऊंचे ऊंचे महल बनाकर रहूंगी ताकि मुझे आपके दर्शन हमेशा होते रहें। चारों पहर, तीनों पहर, सोते जागते उठते बैठते सपने में भी श्री कृष्ण को ही देखना चाहती थी। और कुसुम्बी साड़ी पहनकर अपने प्रिय के दर्शन करूंगी, अर्थात श्री कृष्ण के दर्शन के लिए साज श्रृंगार करूंगी। Meera कहती हैं कि हे प्रभु, मेरे प्रभु, मेरे प्रभु गिरधर स्वामी, मेरा मन आपके दर्शन के लिए इतना व्याकुल है कि वह सुबह का इंतजार नहीं कर सकता। अर्थात Meera चाहती हैं कि हे श्री कृष्ण, आधी रात को ही आप जमुना नदी के किनारे दर्शन दे दीजिए। ठीक है, आशा करती हूँ आपको Meera ke pad समझ में भी आए होंगे, बहुत अच्छे से आप पूरी तरह से भक्ति भाव में खो गए होंगे कि Meera किस कदर स्वयं को चाह, श्री कृष्ण को चाहती थी और स्वयं को श्री कृष्ण को सुपुर्द कर चुकी थी। हमने पहले कभी देखा होगा, रसखान जी को भी सुना होगा आपने, रसखान जी के सवैये पढ़े होंगे, है ना, सूरदास जी के पद पढ़े होंगे, किस तरह से उन्होंने श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया है, किस तरह से सूरदास के पद में गोपियों और श्री कृष्ण की विरह वेदना का भी वर्णन किया है, उद्धव जी द्वारा जब योग संदेश आता है उसका भी वर्णन किया है। यहाँ पर हमने देखा भक्त Meera की मना स्थिति, अर्थात उनकी जो मन की स्थिति थी कि वो श्री कृष्ण को अपना बनाना चाहती थी, श्री कृष्ण में ही रमना चाहती थी और उसके लिए वो हर संभव प्रयास कर रही थी। वो कुछ भी करने को तैयार थी। कहा कि मुझे नौकरी बना लीजिए, बताया ना कि इससे मुझे तीन फायदे होंगे। एक तो मुझे आपके निकट रहने का मौका मिलेगा, दूसरा मैं अपनी भक्ति भाव को और अधिक बढ़ा सकूंगी, और तीसरा आपका साज श्रृंगार करने का भी मुझे मौका मिलेगा। तो अब वो क्या कहती हैं कि मैं सुबह तक की प्रतीक्षा नहीं कर सकती, मुझे आधी रात में ही आप जमुना के किनारे दर्शन दे दीजिए ताकि मैं अपने आप को धन्य समझूं।
ठीक है बेटा, आशा करती हूँ आपको meera ke pad समझ में आए होंगे, व्याख्या को सुना होगा और इससे संबंधित जो भी अगले Video में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस करेंगे तो आप उसके उत्तरों को देंगे। यस यस, ठीक है। और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस के बाद हम क्या करते हैं बताइए, बताइए जल्दी। हम करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। यस, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। ठीक है, तो इस आधार पर मैं ये समझ सकती हूं कि अब आपको समझ में आ गया है और आप उत्तरों को अच्छी तरह से निर्मित कर पाएंगे और पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देंगे। ठीक है, ओके। चलिए अब मैं आपसे कहना चाहती हूं कि हमेशा हमारे साथ बने रहिए, मैग्नेट ब्रेन्स के साथ बने रहिए बेटा। आपको मैं बता दूं कि मैग्नेट ब्रेन्स बन चुका है India's number one hundred percent free education provide करने वाला प्लेटफॉर्म। जी हाँ, ठीक है। और जो हम कहते हैं वो हम करते हैं। हमारा और आपका भरोसा, ये जो विश्वास है वो हमेशा बना रहेगा। इसी तरह से हमारे साथ आपको बने रहना है, ठीक है। और ना केवल यहाँ पर विषय से संबंधित ही वीडियोस आपको दिखाए जाएंगे, बल्कि हर एक परीक्षा, जैसे आपकी प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं, एनटीएससी परीक्षाएं, ओलंपियाड परीक्षाएं, यूपीएससी परीक्षा, नीट, जेईई, सीएआईआईबी, जेएआईआईबी, कितनी सारी परीक्षाएं जो भी होती हैं, सबके वीडियोस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, किए जा रहे हैं और भविष्य में भी किए जाएंगे, वो भी फ्री में, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। हम कभी नहीं कहेंगे कि बस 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 अब नहीं, अब आप थोड़ा सा ये फॉर्म भर दीजिए और इतना तो आपको पे करना पड़ेगा। नो, नेवर। ठीक है, अब बताइए कि अब जो भी आपके, अ, सब्जेक्ट रिलेटेड वीडियोस रहेंगे उसमें आपको शामिल किया गया है CBSE English medium, CBSE Hindi medium, spoken English. Yes, घर बैठे ही आप यूं इंग्लिश के स्पीकर बन जाएंगे। ठीक है, NTSE, olympiad, IIT JEE, NEET, UPSC, JAIIB और सीएआईआईबी के भी वीडियोस आपको मुफ्त में प्रोवाइड किए जाएंगे। अब बताइए आप क्या देखना चाहते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी सर्च करने में, इतनी सी भी आपको प्रॉब्लम नहीं जाएगी, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। बस करना क्या है, जो मैं बताती जा रही हूं वो फॉलो करते जाइए। मान लीजिए आपको इनमें से जो भी देखना है, just click on that, what you want to see now. Okay, CBSE Hindi medium click कर दीजिए। जैसे ही आप सीबीएसई हिंदी मीडियम पर क्लिक करेंगे, आपके विषय से रिलेटेड आपके वीडियोस नजर आ जाएंगे आपके टीचर्स के फेसेस के साथ साथ। क्या पढ़ना चाहते हैं, क्या आप अंग्रेजी पढ़ना चाहते हैं, हिंदी पढ़ना चाहते हैं, या गणित या सामाजिक विज्ञान, जो भी आपको पढ़ना है जस्ट उस पर क्लिक कर दीजिए। बताइए अभी क्या पढ़ना चाहते हैं? हम्म, हिंदी। ओके, यहां पर हिंदी मैडम दिखाई दे रही है कहीं, कर दीजिए क्लिक। क्लिक आप जैसे ही करेंगे तो हिंदी से रिलेटेड आपके समक्ष संपूर्ण जानकारी आ जाएगी। क्या संपूर्ण जानकारी, क्या देखना चाहते हैं? क्या आप देखना चाहते हैं आपके ही कोर्स का संपूर्ण पाठ्यक्रम, सिलेबस, या फिर आप देखना चाहते हैं कि संपूर्ण विषय का विवरण कि आखिर क्या है, या फिर आप देखना चाहते हैं जो भी आपके चैप्टर्स हैं, जो भी आपकी पोएम्स हैं, उनका सार एक साथ या फिर उनकी व्याख्या, या आप चाहते हैं एनसीईआरटी समाधान या एनसीईआरटी सॉल्यूशंस जो आपकी पाठ्यपुस्तक के पीछे हैं, आप उस पर क्लिक करेंगे तो सारे चैप्टर्स के वही आपको नजर आएंगे, ठीक है। या फिर आप चाहते हैं संपूर्ण अध्याय का video means one shot revision या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जो भी आपको देखना है जस्ट क्लिक ऑन that, आपके सामने आ जाएगा। बहुविकल्पीय प्रश्न जो भी आप क्लिक करेंगे। बताइए सबसे पहले आपको क्या देखना है स्मार्ट बच्चे, जल्दी बता दीजिए। ओके, ये ओके, वेरी नाइस। पाठ्यक्रम को आप देखना चाहेंगे, बहुत बढ़िया। पाठ्यक्रम को आपने क्लिक किया और पाठ्यक्रम देखने के पीछे एक बहुत अच्छा दिमाग है आपका कि जब हम पाठ्यक्रम को समझ लेंगे तो हम तो पाठों को आराम से समझ लेंगे और फिर हम डिसाइड कर लेंगे कि हमें कौन सा चैप्टर पढ़ना है, व्याख्या देखनी है, प्रश्नोत्तर देखने हैं या बहुविकल्पीय प्रश्न देखना है। वेरी गुड, बहुत अच्छा निर्णय लिया आपने। तो यहां पर जब आप आपके पाठ्यक्रम पर आएंगे, Video को क्लिक करेंगे तो लाली मैडम फिर से प्रकट हो जाएंगे आपके सामने और आपके कोर्स में जो भी आपकी बुक्स हैं, चार चार बुक्स, घबराइए मत, चारों बुक्स आपको ही नहीं पढ़ना है। आपको पता है ना कि सीबीएसई द्वारा हिंदी के दो कोर्सेस हैं, कोर्स ए और course b. यस, नाइन्थ में भी आपने पढ़ा था। यदि आप कोर्स ए पढ़ते हैं तो आपकी पाठ्य पुस्तिकाएं कौन कौन सी हैं? क्षितिज और कृतिका। नाइन्थ में थी क्षितिज और कृतिका भाग एक, वही टेंथ में है क्षितिज और कृतिका भाग दो। ठीक वैसे ही नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा स्पर्श और संचयन भाग एक, टेंथ में आ गई है स्पर्श और संचयन भाग दो। ठीक है, कोर्स ए में क्षितिज और कृतिका, course b में स्पर्श और संचयन। अब ये हुई हमारी बुक्स। अब इनमें कितने चैप्टर्स हैं, क्या नाइन्थ की तरह ही कवि या लेखक वही होंगे या अलग होंगे? क्या काव्यखंड भी होगा? काव्यखंड में किसकी कविताएं शामिल होंगी? कृतिका में तो नाइन्थ में कम चैप्टर्स थे, क्या टेंथ में भी बहुत कम चैप्टर्स होंगे? यस, बहुत सारे सवाल आपके मस्तिष्क में आ रहे होंगे और आपके हर सवाल का जवाब देंगी आपकी लाली मैडम। तो Video को ध्यानपूर्वक आपको देखना है, शुरू से लेकर अंत तक बहुत अच्छे से देखना है, ताकि आप अपने आप को बिल्कुल साल भर स्मार्टली क्लास में अपने आप को दर्शा सकें। कहते हैं ना बेटा कि आपका कार्य आपका परिचय देता है, आपके बोलने से कुछ नहीं होता है। जब आप एकदम वीडियोस देखते रहेंगे, अपने आप को अपडेट रखते रहेंगे, तो आप क्लास में, कहते हैं ना आसमान में तारे बहुत होते हैं, चांद सिर्फ एक होता है, तो वो चांद आपको बनना है, वीडियोस देखना है। ठीक है, अब आप Video देख चुके होंगे तो बिल्कुल मुझे भरोसा है कि आपको Video पसंद आएगा, और जो पसंद आता है हम क्या कहते हैं, यस I like it, तो कर दीजिए ना लाइक। <laughs> ओके, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करना नहीं भूलेंगे। ठीक है, आशा करती हूं, क्योंकि बेटा देखिए मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए लेकर आया है कक्षा छठवीं से बारहवीं तक ऑनलाइन स्कूल शिक्षा एकदम फ्री, बिल्कुल फ्री दे रहे हैं और हमेशा आपके लिए वीडियोस प्रोवाइड करते रहेंगे। ठीक है, मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय बाय।